नागौद या चित्रकूट होगा आरक्षित। विधानसभा आरक्षण की प्रक्रिया की गतिविधियाँ प्रारंभ हो चुकी हैं। राजनैतिक रूप से इसकी चर्चाओं ने ज़ोर भी पकड़ लिया है। सतना ज़िले की रैगांव सीट सामान्य हो सकती है, यह खबर मैं पहले ही दे चुका हूँ। अब लोग जानना चाह रहे हैं, फिर आरक्षित कौन सी सीट होगी? दोस्तों नमस्कार, मैं RammuSingh. Nagod विधानसभा की 90 प्रतिशत उम्मीदें हैं आरक्षित होने की। 10 प्रतिशत चित्रकूट विधानसभा सीट आरक्षित होने की उम्मीदें हैं। भले ही यह प्रक्रिया निर्वाचन की है, मगर हमारे देश में कोई भी प्रक्रिया राजनीति से शायद शायद ही अछूती बची हो। इसलिए विधानसभा सीटों का आरक्षित होना राजनीति से कैसे अछूता हो सकता है? अब थोड़ा राजनीति के दृष्टिकोण से देख लें। नागौद विधानसभा पर लगभग राजघराने का कब्जा ही रहा है। सीधे तौर पर राजघराने से नागौद विधानसभा सीट खाली कराना, कराया जाना असंभव प्रतीत होता है। ऐसे में जानकारों का मानना है कि नागौद विधानसभा को अगर आरक्षित सीट कर दिया जाता है तो नागौद राजघराने का कब्जा इस सीट से अपने आप छूट जाएगा। एक दूसरा भी पहलू है, नागौद विधानसभा सीट पर अगर कभी नागौद राजघराना नहीं भी आया है तो इस सीट से जीत क्षत्रिय वर्ग के ही उम्मीदवार की हुई है। आरक्षित हो जाने के बाद क्षत्रिय वर्ग इस सीट से चुनाव ही नहीं लड़ पाएगा। चित, चित्रकूट की चांस बहुत कम है कि यह सीट आरक्षित होगी। चित्रकूट विधानसभा सीट पर अभी भाजपा और भी कई नए नए प्रयोग भविष्य में कर सकती है। इसका खुलासा भी आगे किसी समाचार में, न्यूज़ में हम करेंगे।